आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। पिछली वीडियो में हमने दिए गए एक रेखाखंड को स्केल गुणक विधि द्वारा विभाजित करना सीखा था। आज हम इसके आधार पर एक दिए गए स्केल गुणक यानी कि स्केल फैक्टर के अनुसार दिए गए त्रिभुज के समरूप एक त्रिभुज बनाना सीखेंगे। त्रिभुज ABC व त्रिभुज MNP समरूप त्रिभुज हैं। आइए इन दो त्रिभुजों के बीच स्केल गुणक ज्ञात करते हैं। आप देख सकते हैं कि दोनों त्रिभुजों की संगत भुजाएँ तीन अनुपात पाँच में हैं। समरूप त्रिभुजों की संगत भुजाओं के बीच इस अनुपात को ही स्केल गुणक यानी कि स्केल फैक्टर कहते हैं। अब क्या आप त्रिभुजों PQR व XYZ के बीच स्केल गुणक का पता लगा सकते हैं? शाबाश! यहाँ स्केल गुणक पाँच बटा चार है। अब यदि हम कहें कि किन्हीं दो समरूप त्रिभुजों के बीच स्केल गुणक m बटा n है तो ऐसे में दो स्थितियाँ सामने आती हैं। पहली, जब m n से छोटा है और दूसरी, जहाँ m n से बड़ा है। आज हम पहली स्थिति में एक समरूप त्रिभुज की रचना करना सीखेंगे। माना एक दिए गए त्रिभुज ABC के समरूप एक त्रिभुज की रचना करनी है, जिसकी भुजाएँ दिए गए त्रिभुज की चार बटा सात हैं, यानी कि स्केल गुणक चार बटा सात हैं। सबसे पहले हम त्रिभुज आधार यानी कि BC से शीर्ष A के विपरीत न्यून कोण बनती हुई एक किरण BX बनाते हैं। अब स्केल गुणक में बड़ी संख्या को देखते हैं, जो यहाँ पर सात है। इसलिए हम किरण BX पर एक समान त्रिज्या के साथ चाप B1, B2, B3, B4, B5, B6 तथा B7 इस प्रकार लगाते हैं कि BB1 बराबर B1 B2 बराबर B2 B3 बराबर B3 B4 बराबर B4 B5 बराबर B5 B6 बराबर B6 B7 हैं। इसके बाद बिंदु B7 को बिंदु C से जोड़ते हैं।
अब हम स्केल गुणक की छोटी संख्या को देखते हैं, जो यहाँ चार है। इसलिए बिंदु B4 से रेखा CB7 के समांतर एक रेखा खींचते हैं, जो त्रिभुज ABC की भुजा BC को बिंदु D पर प्रतिच्छेद करती है। पुनः इस बिंदु D से भुजा AC के समांतर एक रेखा खींचते हैं, जो भुजा AB को बिंदु E पर प्रतिच्छेद करती है, जिससे हमें अभीष्ट त्रिभुज EBD मिलता है, जिसकी भुजाएँ दिए गए त्रिभुज ABC की संगत भुजाओं की चार बटा सात गुणा है। अब हर बार की तरह फिर से देखते हैं कि कैसे इस रचना से हमें अभीष्ट त्रिभुज BDE मिलता है। हम यहाँ देख सकते हैं कि भुजा BC का विभाजन किसी रेखाखंड की तरह हुआ है। जैसा कि हमने अपनी पिछली वीडियो में देखा था, BD बटा DC बराबर है चार बटा तीन के। त्रिभुज ABC में ED व AC समांतर हैं। अतः आधारभूत समानुपातिकता प्रमेय यानी कि बेसिक प्रोपोर्शनैलिटी थ्योरम से BE बटा EA बराबर होगा BD बटा DC के, जो कि बराबर है चार बटा तीन के। त्रिभुज EBD व त्रिभुज ABC में हमें BD बटा BC चार बटा सात मिलता है। इसी प्रकार हम BE बटा BA का मान ज्ञात कर सकते हैं। इसलिए समीकरण तीन व चार से हमें BD बटा BC बराबर BE बटा BA मिलता है, जो कि चार बटा सात के बराबर है। साथ ही कोण B उभयनिष्ठ कोण है। अतः SAS समरूपता क्राइटेरिया से दोनों त्रिभुज त्रिभुज ABC व त्रिभुज EBD समरूप होंगे। आज हमने एक दिए गए स्केल गुणक, यानी कि स्केल फैक्टर, माना m बटा n, जहाँ m n से छोटा है, के अनुसार एक समरूप त्रिभुज की रचना करना सीखा। अगली वीडियो में हम ऐसे स्केल गुणक, जिसमें m n से बड़ा होगा, के अनुसार एक समरूप त्रिभुज की रचना करना सीखेंगे।